नमस्कार, मैं हूं राजेश और आप देख रहे हैं nyaytv. Bihar में आज एक बड़ा सियासी उलटफेर हुआ है और विधायकों के साथ बैठक के बाद bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने bjp से गठबंधन तोड़ दिया है। क्या है पूरा घटनाक्रम, आइए समझते हैं।
जेडीयू विधायकों के साथ बैठक के बाद bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने bjp के साथ अपना गठबंधन तोड़ दिया है। जेडीयू विधायक दल की बैठक के बाद नीतीश कुमार ने कहा है कि bjp ने हमें हमेशा अपमानित किया। उन्होंने कहा कि bjp की तरफ से हमारी पार्टी को तोड़ने की कोशिश की गई। नीतीश ने कहा कि bjp ने हमें खत्म करने की साजिश रची। दूसरी बार bjp का साथ छोड़ने का फैसला लेने के लिए सीएम नीतीश कुमार ने आज अपने विधायकों से भेंट की। पार्टी के एक वरिष्ठ नेता ने बैठक से पहले मीडिया से कहा, विस्फोटक समाचार के लिए तैयार रहिए। दरअसल दोनों पार्टियों के बीच का तनाव ब्रेक पॉइंट पर पहुंच गया था। नीतीश कुमार ने अपनी पार्टी के पूर्व नेता आरसीपी सिंह पर गृह मंत्री amitsah के मोहरे के रूप में काम करने का आरोप लगाया था। जेडीयू की ओर से भ्रष्टाचार का आरोप लगाए जाने के बाद आरसीपी सिंह ने पिछले हफ्ते जेडीयू से इस्तीफा दे दिया था। बता दें कि bihar में सत्ता बचाने के लिए गृह मंत्री amitsah, धर्मेंद्र प्रधान और जेपी नड्डा के नेतृत्व में तमाम bjp के शीर्ष नेता नीतीश कुमार के संपर्क में थे, ताकि इस स्थिति से उबरा जा सके और गठबंधन को बचाया जा सके। गौरतलब है कि कुछ दिनों पहले bjp अध्यक्ष जेपी नड्डा ने कहा था कि सभी क्षेत्रीय पार्टियों का सफाया हो जाएगा। बताया जा रहा है कि नड्डा के इस बयान से भी नीतीश नाराज हो गए थे। उधर अटकलों के बीच लालू प्रसाद यादव की बेटी रोहिणी आचार्य ने ट्वीट किया है, जिसके कई मायने निकाले जा रहे हैं। रोहिणी आचार्य ने ट्वीट कर कहा है कि राजतिलक की करो तैयारी, आ रहे हैं लालटेनधारी। रोहिणी सिंगापुर में रहती हैं। गौरतलब है कि bjp से अलग होने के बाद bihar के सीएम नीतीश कुमार राज्यपाल से मिलकर इस्तीफा सौंप सकते हैं। आरजेडी विधायक और नेता भी सुबह से लालू प्रसाद यादव के पटना आवास पर बैठक कर रहे हैं। बैठक कक्ष के बाहर सभी विधायकों के मोबाइल फोन जमा करा लिए गए हैं। लेफ्ट पार्टी के विधायक भी बैठक के लिए लालू यादव के घर पहुंचे हैं। संभावना है कि नीतीश कुमार bjp से रिश्ता तोड़ने के बाद आरजेडी, कांग्रेस और लेफ्ट पार्टियों के साथ मिलकर सरकार बना लेंगे।
देश और दुनिया से जुड़ी खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें।